आपका स्वागत करके मैं बहुत प्रसन हूँ मैं खुद चलकर आपको लेने आता परन्तु अस्वस्त होने के कारण नहीं आ सका इतने वर्सों बाद आपसे वेंट करके मुझे भी अच्छा लग रहा है लंदन में मिले थे वो दशेहरे का दिन था हाँ, तब वहाँ इंडिया हॉस में भी आपके स्वागत का सुवसर प्राप्ट हुआ था बहुत समय बीट किया आपने रतनागिरी में हरीजन उद्धार का जो काम किया वो बहुत परसन से नहीं है हरीजन? हाँ, मेरे विचार से शूद्ध सब्द का इस्तेमाल हमें नहीं करना चाहिए उसकी जगे हरीजन कहना ठीक है हरीजन तो हम सबी है आप जिने हरीजन कह रहे हैं वे शोशित हैं, बीडित हैं मेरे विचार में जिस जाती विवस्था कास्ट सिस्टम ने उन्हें इस दशा में लाया है उसे समाप्त कर देना चाहिए नहीं, नहीं, ऐसा करने से तो ज़ने बढ़ेंगी कास्ट सिस्टम में मेरा पूरा विश्वा से वो हिंदू धर्म से अलग नहीं है चारवर्णों में विभाजित ये विवस्था हिंदू धर्म का आधार है वो नेटरल है और जरूरी भी चुआ चूत, इसके कारण पैदा नहीं हुई वो तो हिंदू धर्म के माते का कलंक है उसका अंग नहीं अगर वो हिंदू धर्म का अंग नहीं तो कलंग कैसे बन गई छुआ छूत को समाप्त करने का एक ही रास्ता है कास सिस्टम को मिटा दिया जाए कास सिस्टम में महांशिक्ति छिपी हुई है इसके कारण हिंदु धर्म विखरने से बच गया है बच नहीं गया है मातमा जी कस सिस्टम के कारण हमारा धर्म हमारा समाज समाब्थ होने के निकट पहुँच गया है जिन्हें आप निम्ण जाति का कहते हैं उन लोगों को अपने महान धर्म से अलग होने से बचाना है और जो अलग हो चुकी हैं उन्हें वापस लाना है मैं भी धर्म परिवर्थन के विरुदू हूँ, परन्त सदियों पहले जो दूसरा धर्म अपना चुके हैं, उन्हें वापस लाने की कोई जुरूरत नहीं है, उन्हें वापस आना भी नहीं चाहिए. सोच समझ कर, भले बुरे का विचार करके, अगर कोई व्यक्ती हिंदुत्व को अपनाना चाहे, तो उसे वापस अपने मूल धर्म में आने की स्वतद्रता क्यों न दी जाए? हमारे धर्म के लोग कुछ ऐसी परिस्तितियों में घिर गए हैं, कि दूसरे धर्मों के अन्युयाई, उन्हें अपने बराबर आने का लालच देकर धर्म परिवर्तर पर मजबूर कर देते हैं, इसलिए मैं कहता हूँ, जिन प्रथाओं ने हमारे बीच उच नीच का भाव लाया है, अब उनका कोई उप्योग नहीं है, मैंने उनके पुतले जला दिये हैं, इस प्रकार तो हिंसा बढ़ेगी, ये हिंसा नहीं, संघर्ष है, संघर्ष और क्रांती से नई उप्योगी व्यवस्था का जन्म होगा, आप भी तो सोतंतरता प्राप्ती के लिए संघर् रहस बात पर है, कि आजादी, उचित और मैटिक साधनों से प्राप्त हो, लोग अहिंसा के मार्क पर चलें, इतने विशाल देश को स्वाधीन कराना है, शत्रु भेंकर साधन संपन है, उसका सामना बिना हत्यारों के कैसे संभाव है, शत्रु के पास इतने जादा हत्यार ह कि हम अपने थोड़े से हत्यार लेकर उनके साथ बिलकुल लड़ाई नहीं लड़ सकते, और फिर केवल इसी कारण मैं अहिंसा के मार्क पर नहीं चल रहा, मेरा विश्वास है कि अहिंसा पूर्वक बर्ताव करने से हिंसक मनुश्य का हिर्रे परिवर्तन होगा, यदि एक गाल पर तमाचे खाने के बाद हम दूसरा गाल पेश करेंगे, तो हमें दूसरे तमाचे के स्थान पर स्ने मिलेगा, आपकी बात मनुश्यों के संबन में सच हो सकती है, परन्तु राक्षसों और पश्यों से ऐसी अपेक्षा नहीं की जा सकती, जिन हत्यारों ने जलिया व पूर आइंसा का लक्ष असंबव है, महान लक्ष चाहे कितनी दूर हो, उसे सामने रख करके ही हम उसके निकट कहीं पहुंच सकते हैं, हमें उसकी ओर चलना है, उसी ओर चलना है मुझे लगता है, हम कई बातों में एक दूसे से सहमत नहीं हैं, परन्तु सावर कर, मुझे इतना अधिकार तो है कि अहिंसा का प्रियोग करूँ अपने निजी प्रियोग के तराजू में पूरे राश्ट को रखने से पहले, राश्ट के हित और अहित की बात जरूर सोच लेनी चाहिए मुझे आशा है, हम फिर मिलेंगे और बातें करें